यह देखे गाइज यम्मी टेस्टी और फूली फूली रोटी नरम इतनी कि आप पूछे नहीं तो देखिए कितनी सुंदर यम्मी रोटियां बनाने के लिए कि हमें क्या करना है पूल सारी ट्रिक एंड ट्रिक्स हम इसमें बताएंगे हलो आप सब का स्वागत है हमारे गुनगुना पानी है जितना गुनगुना पानी आपका हाथ बरदास्त कर सके बस उतना गुनगुना हमने पानी ले रखा है तो हम आज इसी से डो लगाएंगे ठीक है इतना देखिए इतना गुनगुना है कि हमारे डाल रहा है तो हाथ उसमें रख सकते हैं पानी में रख लेकिन अगर आपको तुरंत इंस्टेंट आटा लगा करके तुरंत हमें रोटियां सेखनी है तो आप गुंगुना ही पानी ले तो यह देखे थोड़ा-थोड़ा करकर के हम पानी डालेंगे और अपना स्मूथ डो लगाएंगे जितना नरम आटा लगाएंगे उतनी ही नरम मुलायम रोटियां बन करके तैयार होंगे तो देखे देख रहा हैं इसी तरह से हम लगाएंगे थोड़ा-थोड़ा करके यह देखे हमारा लगबग लग चुका है आटा तो अब क्या करेंगे पूरी अभी यह पूरी तरह से नहीं लगा है अभी यह मैं सोचेगा पूरी मिनट के लिए एसे ही गीला आटा मस लेंगी तो देखे मसलते मसलते हमारे हाट का जितना भी आटा व्फ़ा था सारा चुटक Lakya है और आटा अच्छे से मसल चुका है तो आपको अभी हमदिखाएंगे काईज माल कैसे होना चीए यह देखे हमारे टाट हमारे टों ऐसले हो अच्छी बात होती है कि दो ही जितना अच्छे से लगा होगा उतना ही रोटियां अच्छी बनेगी तो देखिए हम 10 मिट के लिए लख देंगे आटे को डग कर और अब यह देख सकते हैं हमने चला दिया है तवा तो दस मिट हो चुका है तो चलिए अब हम पनाते है अपनी बेट करना होता है इसलिए हमने 5 मिट तक आटा मसलने को कहा तो चोटी-छोटा सा बॉल ले ले लिए बड़ा-सक बॉल ले लेंगे इसको हम लंबा-लंबा करके इसकी हम छोटी-छोटी लोगें तोड़ेंगे आराम से तो यह देखिए इस तरह से चोट बड़े नीबू के कि अगर बाल्स तोड़ी हैं तो इसी तरह से हम सारी के सारी तोड़ लेंगे तो यह देखे हैं, हमने बाल्स ले लिया, जिसकी समूथ बनाएंगे लोई क्योंकि हमें जितनी समूथ जितनी फाइण लोई बनी होगी उतनी अच्छ से समूथ ली रोटी बनकर आएगी और एक बाद जितनी स्मूथ एक भी क्रैक्स अगर हमारी लोई में नहीं होगा तो हमारी रोटी अच्छे से एक एक रोटी फूल कराएगी तो इसको इसमें स्मूथने सोनी बहुत जरूरी है तो यह देखे आज अब हम गुमाते हुए अपना रोटी बेलेंगे बहुत हलके हाथों से रोटी बेलनी है और अगर हमारी रोटी चिपकने लगे तो आप सो खाटा लगा करके आप आराम से बेल सकते हैं तो यह देखे गुमाते हुए हम बेल रहे हैं यह देखे गुमाते हुए बेल रहे हैं और हमारी रोटी गोल बेलती जा रही है तो इस तरह से पलटते जाएंगे हम रोटी को और अच्छे से गोल बेलते जाएंगे तो यह देखें रोटी बिल चुकी है हमारी तो हम इसे डाल देंगे तवे पर तो देखें इस तरह से करके देखें हीट अच्छे से आ रही है तो हम इस पर डाल देंगे और यह देखें ग कि तो यह यह कि इश तरहसे करते हुए हम फिर गुमाते हुए बेल लेंगे डेखिए अगर चीपक ने लगे तो सुखा钓 लगा लिजिए यह देखिए और इस तरह से करना है तो पहले हम एक तरफ हलका सा जुकाएंगे फिर हम दूसरी तरफ बेलन जुकाएंगे और इस तरह से करते हुए हम जुका लेंगे पड़ी रोटियाँ चित्ति चित्ति दिख रही है तो इनको हम आराम माइत पूँ है कि कुक्ख होंगे देतान से अच्छे चित्तियां पड़ागा शायों अच्छे से चितियां पढ़ चुकी है तो बस इसी तरह से हमें रोटी को कुक करना है तो यह देखिए इस रोटी को ऊपर कर दिया और दूसरी रोटी हमने ऐसे डाल दी है तो अब देखिएगा देखिए यह रोटी मटा कर देख रहा है तो यह देखिए चितिया इस पर भी मुपर साइड में भले ही कम सितिया मलड़े मगर नीचे साइड में सितिया도 को इसी तरह से करते हैं फूल कर आ गई तो बस इसी तरह से हमको रोटी को सेकना है कि अच्छे से सब तरब से देत हैं एक ईflowsलने क् substitute factor को विए रोटी को इसी तरह से षंहें गें कोई प्रॉब्रम तो यह देखे हमारी सेटें रोटी भी कितनी अच्छे से फूल कर आई है यह देख सकते हैं इसी तरह से हम सारी के सारी रोटी अपनी सेख कर रेडी कर लेंगे और सारी यम्मी और मुलाइम रोटियां बन करके तयार होंगी हमारी